एक समझोधे का संकेत UKRAIN के राश्रपती ने फाइनली दिया है इससे क्या समझना है सर? इससे देखे अच्छा समझना या ठराब समझना है या आप पर डिपेंड करता है हम पहले अच्छी की बात करता है युक्रेण के राशपती क्या कहने है कि वो नेटो की मेंबर्शिप अब नहीं लेना चाहते है यह उन्हें ने बयान दिया है एक टीवी इंटर्वु में राइट रश्या की सबसे बड़ी समस्या यही है कि वो नहीं चाहता कि युक्रेन नेटो के साथ जाए क्योंकि नेटो को रश्या के अगेंस माना जाता है और जो पूरा रश्या का टुक्ड़े हुए उसमें नेटो का बड़ा योगदान था और नेटो बनाई इसलिए था कि ताकि वो रश्या से अलग होने वाले देशों की मदद कर सके ठीक है तो रश्या कभी ये नहीं चाहेगा कि नेटो मजबूत रहे और ये था भी कि उस पूरे रश्या के अलग अलग टुक्रे होने के बाद नेटो खत्म हो जाना चाही था ले अगर जैलिंसकी साब ये कहते हैं कि हम आप आपने जो दबाव बनाया जो युद्र किया जिसकी वेज़े से हम बैक फुट पर है हम छोड़ने को तैयार है तो ये इसका सिदा सिदा मतलब होता है जो आप और हम हासानी से निकाल सकते हैं कि बहुत अच्छी बात है अब इस इसका दूसरा मतलब होता है जो कूटनीती के और राजनीती के लिए आज से होता है वो समझना जरूरी है अगर युक्रेयन ये स्टेटमेंट खुले आम दे रहा तो इसके दो मतलब निकलते हैं पहला मतलब ये निकलता है कि आप कभी भी अमेरिका यूरोपीन यूनियन ब पूछ लेंगे तेका अगर इनको कह दे कि आके दो दिन हॉस्पिटल में सोहिए मेरी सेवा करिये तो आएंगे नहीं ये वैसे दोस्ते हैं जो अच्छे समय वाले दोस्ते हैं बूरे समय वाले नहीं है ये स्टेटमेंट बहुत साफ जाता है और इसलिए जब हमारे काम कही अगर आज 15 दिन होने आए और पूरा तबाह हो रहा है उसके बावजूद भी नेटो की तरह से कोई एक्षिन तो नहीं हुआ नहीं हुआ तो फिर यह तो हाथी के दान दिखाने वाले हैं तो फिर क्यों मुझे नेटो की सदसेता चाहिए तो यह उनकी तरफ से करारा जवाब है इस जवाब के दो मतलब निकल सकते हैं दीब और वही सबसे इंटरेसिंग है एक तो यह कि वही नेटो भी बॉल देगा जब आप मेंबरी नहीं बनने यह तो ठीक है आप अपनी लड़ के बाद क्योंकि उन्हें भी यह दिखाना है दुनिया बर में कि अगर एक एक करके ऐसे हमारे से देश दूर होते जाएंगे और यह फिलिंग सब में स्ट्रोंग है जो अमेरिका की साथ हमेशा खड़ा रहा है अब तक का रिकॉर्ड है अमेरिका ने मुसिवत के समयमें में इनको छोड़ा है अगर यह फिलिंग उन देश्यों को आती है तो फिर अमेरिका को कुछ करके दिखाना पड़ेगा और यह कुछ करके दिखाने वाली जो सिचूशन है उसमें बात बिगड़ सकती है अच्छा तो दोनों तरफ यह हो सकती है तो अगर सिधे सिधे तोर पर देखेंगे तो बहुत अच्छी ख़वर दिखती है लेकिन अगर इसके आफ्टर इफेक्स नेगेटिव साइट पर जाए तो नेटो को समझ में आ जाएगा कि सिर्फ नेटो को बिल्कि नेटो में जो बाकी देश है वो भी यह सोचेंगे हम क्या सही और्गनेशन में तो है नेटो को अपनी दादाग दिखाने के लिए एक्षन लेना पड सकता है और वो situation बिगाड सकता है क्या होगा दोने में मुझे नहीं पता है मैं situation का visualization कर सकता हूँ event क्या होगी ये मेरी समझ के बाहर है लेकिन दोनों तरसी से देखिए दूसी चीज एक और चीज जो है ना ये दोगलापन बाकी सारे देशों का पॉलेंड को उनको एरोप्लेन भेजने है कल पॉलेंड का वयान है कि हम उक्राइन को युद्ध वाले प्लेन देने को तहीर है लेकिन तुम्हें सिदा नहीं देखिए पहले अमेरिका भेज़ेंगे अमेरिका साब क्या मतलब भाई इवन दो बॉर्डर आपका है मतलब आपको मतलब है ना क्लेरिटी नहीं दूसरी तरफ देखे ब्रिटेन हम आपके ओल और गेस पर बेन लगाएंगे 2022 के अन तक मतलब आप ये चाहते कि उक्राइन और रश्या 2022 के अन तक लड़ते रहे नहीं करना तो साफ मत करो ना इस तरह के स्टेट्मेंट ने कि आप अपनी हसी उड़वा रहे हैं अगर अगले नो महिने तक ब्रिटेन के राश्पती बोरिस जोन साब ये जो है ये बोलते हैं नो महिने में हम पूरा बंद कर देंगे तो ये तो इसके लिए कि आपको दोनों को लड़वाना ज़रूरी था वैसे ही कर देते हैं अमेरिका तुरेंट प्रभाव से बहन लगा रहा है तो सिर्फ इसलिए कि लगबग लगबग ओएल के मामने में वो सेल सफिचिंट है हाडली इंपोर्ट करना पड़ता है इसलिए लगा रहा है हिम्मत है तो लगा के देखें बेन सारे योरोप के देश कि हमें रश्या से गैस नहीं चाहिए ओइल नहीं चाहिए मेटल्स नहीं चाहिए यह तो कोई कर नहीं रहा है इस वक्त है ना डीप यह रश्या और युक्रेयन से कहीं बड़ी चीज हो रही है दुनिया बर में अपने-पने पोलिटिकल एक्वेशन बन रहे हैं और इसका अंत कैसे होगा यह हमारे छोटे से दिमाग की समझ से बहुत बाहर है इसलिए मैं बहुत बुलिश हूँ ने बहुत बैरीश हूँ जैसा दिन जैसा सामने आए जैसे खबरे आए वैसा देखें क्योंकि अन्दा फेस वीट जो खबरे दिखती है वैसा अंदर है हम आगी जैनलेंस की साहब अगर बोल रहे कि नेटों की सज़़ग से ता नहीं ल देंजरेस गेम खेल रहे हैं सरे तो दोनों पावरफुल ब्लॉक्स के बीच में अटक के जाता है इसा थोड़ी मारी देंगे हमें चड़ी जाएंगे लेकिन हो गया ना तो कई बार कैलकुलेशन गलत हो जाती है, कई बार बाकी देशों की कैलकुलेशन यह रही होगी, रेश्या नहीं करेगा, लेकिन पुतिन साथ तो वो सारे के सारे, इस बार तो मुझे याद भी अच्छे से, कि पिछली बार मैंने गलत बोल जाता हूँ, वो राउडी राट् आज भी हमां नाजा नहीं लग रहा, यह सबसे बड़ी दिक्कत है मेरी, कि 14 दिन बाद भी हम यह नहीं समझ पा रहे हैं, यह नहीं सोच पा रहे हैं, आगे देख पा रहे हैं, अनुमान लगा पा रहे हैं कि इसका अंत कैसे होगा, अंत क्या यूक्रेन खत्मों कर रेशा क को सरनेंडर कर देगा यह अंत है या फिर नेटो अमेरिका ब्रिटेन बाकी देश मिलकर रूस से लड़ेंगे यह अंत है परमानों हथ्यार इस्तेमाल किये जाएंगे वह अंत होगा यह क्या बादचीत करके होगा नोबडी नोस जब तक यह अनिश्टित है तब तक मुझे ब बरोसाने इनने तेजी पर ने मंदी पर जैसा है डे बाए डे उसी को लेकर चलते हैं ठीक है सर पर एक बार तो